Surya tourism tips family, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि साथियों आप लोग सभी स्वस्थ हैं, कुशल मंगल हैं और अपनी फैमिली के साथ हैप्पी हैं। साथियों आप लोग हमेशा स्वस्थ रहें, कुशल मंगल रहें और अपनी फैमिली के साथ हैप्पी रहें। साथियों बात करेंगे आज New Zealand के बारे में कि New Zealand का जो ई वीज़ा है वो रिजेक्ट क्यों हो रहा है, उसको अप्रूव कैसे करवाएं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं और उसकी फीस एंड प्रोसेस टाइम कितना लगता है, इन सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। वीडियो शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके और जो आप अपना कीमती टाइम दे रहे हैं उसका प्रॉपर सदुपयोग कर सकें। और साथ ही साथ साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो साथियों अब बात करते हैं New Zealand के बारे में। New Zealand के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाए हैं और आने वाले टाइम में एक अच्छा सा वीडियो बनाने वाला हूं जिसमें New Zealand जाने से पहले आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो अब बात करते हैं कि New Zealand का वीज़ा क्यों अप्लाई करना चाहिए। इसका मैं एक रीज़न देता हूं आपको कि साथियों पिछले मार्च से लेके 2022 मार्च से लेके और हमने आंकड़े उठाए 10 मार्च 2023 तक के, मतलब पिछले एक साल के अंदर New Zealand के लिए इंडियंस ने 46,120, मतलब New Zealand के वीज़ा के लिए 46,120 मतलब 46,120 लोगों ने New Zealand का वीज़ा अप्लाई किया, जिसमें से 43,145 मतलब 43,145 लोगों का तो उन्होंने विद इन 48 टू 72 आवर्स के अंदर वीज़ा दे दिया। 1881 फाइल ऐसी थी जिन्होंने टाइम लिया, उनके लिए उन्होंने 5 दिन 10 दिन लिया। अगर अब बात करें कि यार 46,120 फाइल में से फाइल कितनी रिजेक्ट की, तो मात्र 1094 फाइल रिजेक्ट हुई। मात्र मतलब आप ऑलमोस्ट ये मान सकते हो कि 50,000 लोगों ने लगभग वीजा अप्लाई किया है, ठीक है। उसमें से मात्र अराउंड अगर देखें तो 1100 लोगों का भी वीजा रिजेक्ट नहीं हुआ है। अगर हम डायरेक्ट आंकड़ों की बात करें तो 46,120 में से मात्र 1094 फाइल रिजेक्ट हुई है। तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि New Zealand का ई वीजा बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरा, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं कि यार New Zealand का तो ई वीजा वगैरह होता ही नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। New Zealand ई वीजा देती है इंडियन पासपोर्ट होल्डर को, तो आप ई वीजा अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगाएं साथियों? डॉक्यूमेंट्स वही बाकी कंट्रीज में जो लगते हैं वही बेसिक डॉक्यूमेंट्स, आपका पासपोर्ट, आपकी बैंक स्टेटमेंट, आपका आईटीआर, आपकी ट्रेवल हिस्ट्री, आपकी होटल बुकिंग, आपका बैंक स्टेटमेंट वगैरह, ये सब सबसे इंपॉर्टेंट अगर इन चीज़ों में कोई चीज़ है तो वो है Cover Latter. मैं हर बार Cover Latter का क्यों बोलता हूँ कि इसलिए बोलता हूँ क्योंकि किसी भी कंट्री में अगर जाते हैं तो सबसे पहले Cover Latter चेक किया जाता है। Cover Latter में आपने क्या क्या डिटेल्स दे रखी हैं, क्या डिटेल्स नहीं दे रखी, अगर वो सब आपने प्रॉपर मेंशन देख लिया तो आपका Visa Reject नहीं होगा। तो बहुत सारे जो लोग ये गलती कर रहे हैं तो वो गलती ना करें। अब बात करते हैं कि यार सिंपल सा डॉक्यूमेंट्स भी हो गए, ये हो गए, तो फिर भी Visa Reject हो जाए तो क्या करें। आप दोबारा अप्लाई कर सकते हो। Visa Reject होने का मतलब ये नहीं कि आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते हो, आप दोबारा अप्लाई कर सकते हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बता रहा हूं, Cover Latter आप गूगल से ना उठा के आप किसी भी कंसल्टेंसी या फिर आप कोई एजेंट को जानते हैं जो कॉपी पेस्ट वाला काम ना करके एक जेन्युइन जो है आपकी नॉलेज के अनुसार एक Cover Latter बनाए, आपकी travel day by day itinerary बनाए, एक जेन्युइन चीज़ जो दिखनी चाहिए वो बनाए, तो आपका 100% वीज़ा अप्रूव्ड हो जाएगा और किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप New Zealand का श्योर शॉर्ट वीज़ा चाहते हैं तो Surya tourism tips पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो की स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है। इसके अलावा भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, हेल्प चाहिए तो हेल्प के आजकल हमने थोड़े से चार्ज कर दिए हैं, वो आप पे कर देना, तो हम आपको डेफिनेटली हर तरीके की हेल्प प्रोवाइड करवा देंगे। तो ये था साथियों मेन जो है एक मैं आपको बताना चाहता था कि New Zealand visa क्यों अप्लाई करें, इसका क्या रीज़न है। और रिजेक्ट होने के तो बहुत सारे रीज़न हैं, लेकिन जो मैंने दो तीन चीज़ें बताई, cover letter, day by day itinerary, आपकी फ्लाइट शेड्यूल वगैरह प्रॉपर एक प्लानिंग के तहत करें। और आप किसी और एजेंट के थ्रू या किसी भी थ्रू आप अप्लाई कर रहे हैं तो प्रॉपर प्लानिंग के तहत आप करें, ऐसे हवा में काम नहीं होता है। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई और हेल्प चाहिए तो वीडियो के स्क्रीन डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है। थैंक यू सो मच। जय हिंद साथियों।